नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है PIYUSH RAI, आप देख रहे हैं QuestionHour Bharat. Love jihad की घटना रुकने का नाम नहीं ले रही है। लगभग कई स्टेट्स ये कानून ला चुके हैं कि love jihad अगर होगा, यानी कि love jihad की सिंपल सी डेफिनेशन इतनी सी दी गई थी कि अगर आप किसी से प्यार करने का नाटक कर रहे हैं, फॉर एग्जांपल एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति को अगर ये आइडेंटिटी छुपा के प्यार करता है, फिर कन्वर्ट करता है और फिर शादी करता है, यानी कन्वर्ट करना ही मेन मोटिव है। आप लोगों को पता होगा कि लगभग कुछ बड़े बड़े स्टेट्स में love jihad के अगेंस्ट कानून आ चुका है। love jihad की पहले मैं डेफिनेशन देना चाहता हूँ, फिर आपको केस अच्छे से समझ में आएगा और जितने आने वाले केसेस हैं और क्यों love jihad की ज़रूरत पड़ी, उस कानून की ज़रूरत क्यों पड़ी और love jihad की क्यों ज़रूरत पड़ रही है, इसके बारे में बात करेंगे। तो इस वीडियो में बने रहिएगा, नए हैं तो सब्सक्राइब करिएगा, इस वीडियो को शेयर करिए ताकि घटनाएँ रुकें। इस वीडियो को शेयर करिए क्योंकि लोगों की ज़िंदगियाँ बचें। इस वीडियो को शेयर करिए ताकि क्योंकि इस केस में ज़्यादातर रेट है डेथ का, लड़कियां मर रही हैं, इसलिए वीडियो को शेयर करिए जान बचाने के लिए। क्या पता आपको कोई बहन, कोई दोस्त कहीं किसी इसी तरह के चंगुल में फंस रही हो, किसी जिहादी का शिकार बन रही हो, इसलिए शेयर करिए।
Bharat बुला रहा है, रक्त रक्त को आवाज दे रहा है, उठो, हमारे पास अब गंवाने के लिए समय नहीं है।
तो क्या है love jihad, पहले ये समझने की कोशिश करते हैं। जब love jihad के अगेंस्ट बिल लाया गया तो उस पर भी यही तर्क रखा गया कि आइडेंटिटी छुपा के कन्वर्ट करने की मानसिकता से आप अगर अगले को, पार्टनर को फंसाते हैं, शादी करना चाहते हैं और बाद में जब आप एक्सपोज हो जाते हैं तो फिर फर्दर प्रोसीडिंग शुरू हो जाएगी अगर आप पे ये आरोप लगता है तो। और ये डेफिनेशन होनी भी चाहिए, थोड़ा और एलेबोरेट करना चाहता हूँ। पहले तो टुकड़े में तोड़ते हैं। love jihad, जिहाद क्या है? जिहाद कुरान कहता है जिहाद है अल्लाह की राह में जंग, जिहाद है। जिहाद ये भी है कि काफिर को मारना जिहाद है। जिहाद ये भी है कि पूरी दुनिया को मोमिन बना देना, मुसलमान बना देना, पूरी दुनिया को अल्लाह में बिलीव करवा देना जिहाद है, बाय हुक और बाय क्रुक। ठीक, अब इसमें लव जोड़ दिया गया। Hindu लड़की से मुसलमान लड़का शादी करे, जो बच्चे पैदा हों मुसलमान ही हो जाएंगे, तो पॉपुलेशन बढ़ाना, फिर जब आबादी बढ़ जाएगी तो वो एरिया पे अपना आधिपत्य स्थापित करना, मतलब ये कह देना कि वो हमारी क्वांटिटी उस हद तक हो चुकी हम आपको चैलेंज कर सकें, जैसा आप केरल में देख रहे हैं, बंगाल में आपको मैं कई बार सुना चुका हूँ वीडियोज़ में। और ये लोग लाइव टेलीविज़न पे आके बोलते हैं कि अब ऐसा नहीं होगा कि वोट हमारा लोगे और सत्ता तुम्हारी चलेगी, अब वोट भी हमारा होगा और सत्ता भी हमारी होगी, अब हुकूमत की बात होगी। ये AIMIM के प्रवक्ता ने बोल रखा है बंगाल के कॉन्टेक्स्ट में। तो मॉडस ऑपरेंडी यही है कि या तो आप प्यार में फंसा के कन्वर्ट करिए, या फिर अगर कन्वर्ट नहीं भी होती तो बच्चे जो पैदा होंगे वो मुसलमान ही होंगे, या तो आप मुसलमान बना दीजिए या उसको मार दीजिए। दोनों ही तरह से अगर वो मुसलमान बन जाते हैं तो मुसलमानों की क्वांटिटी बढ़ जाएगी, अगर वो मर जाते हैं तो नॉन मुस्लिम की क्वांटिटी कम होती जाएगी, यानी मुसलमान तब भी बढ़ेंगे उस प्रोपोर्शन के हिसाब से, रेशियो बढ़ता जाएगा। और love jihad इन सारे जो जिहाद एक जो ब्रॉडर एस्पेक्ट है उसका एक टुकड़ा है, एक पीस है, एक पार्ट है, एक सेगमेंट है कि प्यार करके फंसाओ और शादी कंपलसरी है कि मुसलमान से ही हो तो उसको पहले अल्लाह में यकीन दिलाओ, उसको बिलीवर बनाओ। ऐसा कुरान में लिखा हुआ है, साफ साफ लिखा हुआ, उस पर मैं कई वीडियोस बना चुका हूँ, लिंक दे दूंगा, ठीक है। लिखा हुआ है कि नॉन मुस्लिम से आप शादी नहीं कर सकते जब तक उसको यकीन ना हो जाए, जब तक उसको अल्लाह में यकीन ना हो जाए, उसके प्रॉफिट में यकीन ना हो जाए। तो आप उसको ऐसा कैसे करवाएंगे? कलमा पढ़ाएंगे, कन्वर्ट कराएंगे। जैसी लड़की को पता चलता है वो विरोध करती है, तो आपके पास दो रास्ते हैं, या तो फोर्सफुली कन्वर्ट करिए या तो मार दीजिए ताकि बात आगे ना बढ़े। मैंने कई वीडियोस बनाई हैं कि love jihad के कैसे केसेस होते हैं, कितने हो चुके हैं और कौन कौन से हुए हैं। उस पर दिल्ली का जो राहुल, उसकी जो मतलब लड़की मुसलमान थी, लड़का HINDU था, लड़की मुसलमान थी, उसको चुप्पे से बुलाया गया और पेरेंट्स ने ही मिलके मार दिया उस लड़के को। पता नहीं उसके इसका क्या हुआ। मतलब अगर HINDU भी प्यार कर ले मुसलमान से तो ये भी अदर वे अराउंड ही है, मरना HINDU को ही है, समझिए इस बात को। और भी जो बीच में निकिता के साथ जो हुआ आपको पता ही है। अब एक रिसेंट का केस बताते हैं, मुझे पता है ये भी उछला ही होगा, मैं देर कर रहा हूँ उसके बारे में डिस्कस करने में, लेकिन चलिए करते हैं। नीतू नामक लड़की 17 साल की है, laik khan नामक लड़का 25 साल का है। ये घटना दिल्ली की है। लड़की 11th की स्टूडेंट है। कहानी ऐसे बनती है कि लड़का आसपास ही रहता है, ये लोग एक दूसरे की फैमिली को जानते हैं, आके ये घर और भी आता था, फ्रेंड टाइप का था, लड़की का फ्रेंड था, अच्छा फ्रेंड था। आपको मैं साइड में दिखाना चाहता हूँ कि 5 बजे Neetu's cousin Kaushal reaches her house in Begumpur where Laiq was also present. 5 बजे नीतू का भाई आया घर, तो लाइक भी आया हुआ था, वो शायद बताने आया होगा, प्रपोज करने आया होगा, शादी की बात करने आया होगा, जो भी बात है। 5 से 6 बजे के बीच में जब लाइक और नीतू बात कर रहे थे तो जो कौशल है वो छत पे चला गया। 6 बजे लाइक ने कौशल को बुलाया और 200 रुपये दिए, बोला जाके चिकन लेके आओ। मतलब कुछ भी कह के बेवकूफ़ बना के आपको बाहर भेजा जा सकता है। तो अगर आपके घर में कोई महिला अकेली है तो ऐसे व्यक्तियों के साथ जो love jihad में यकीन रखते हों, एक्स्ट्रा प्रिकॉशन लेना, भले उसकी शक्ल पे लिखा हो कि ऐसा मैं नहीं हूँ, लेकिन प्रिकॉशन लेने में कोई दिक्कत नहीं, जान बच जाती है। कभी बार इस केस में हुआ होता तो जान बच जाती, या शायद कौशल भी मारा जाता। खैर 7:30 बजे कौशल देखता है कि लाइक के हाथ में हथौड़ा है, कपड़े पे खून लगा है और वो जल्दी जल्दी दरवाज़ा लॉक कर रहा है। कौशल चिल्लाता है लेकिन लाइक दौड़ के भाग जाता है और पकड़ नहीं पाता है कौशल। 8 बजे फैमिली दरवाज़ा तोड़ती है और नीतू को खून में लिपटा पाती है और लेटा हुआ पाती है। हॉस्पिटल ले जाते हैं तो डॉक्टर कह देता है कि आपने लाने में देर कर दी, व्यक्ति की जान जा चुकी है। जानकारी के लिए आपको बता दूं कि लाइक उसी नेबरहुड में रहता था, उन्हीं का पड़ोसी था एक तरीके से, उसी कॉलोनी का था। उसके एक दोनों एक दूसरे की फैमिलीज़ को भी जानते थे। लाइक घर आता जाता रहता था शायद, जितना यहाँ लिखा है उस हिसाब से। इसलिए थोड़ा जाहिर सी बात है, कोई इतना यूज टू होगा तो कोई शक नहीं करेगा किसी भी बात के लिए। तो लड़के ने पर्सनल स्पेस दे दी और फिर ये अंजाम हो गया। रीज़न साफ था कि लड़की मना कर रही थी शादी से। रीज़न साफ था कि लड़की, यहाँ भी ये लिखा भी है कि कौशल का कहना कि वो उसे सिर्फ एज अ फ्रेंड देखती थी। अब मुझे लगता है कि कई हद तक रीज़न ये भी होगा कि लड़की देख रही है, बहुत समय से नोटिस कर रही है कि एक लड़की जब इस तरीके से मुसलमान से प्यार करके शादी करके उसके घर जाती है तो हो सकता है कि भविष्य में उसके साथ कुछ भी बुरा हो, तो हो सकता है वो मना कर रही हो कि नहीं हमारे बीच ऐसा कुछ नहीं हो सकता। लेकिन उसके बाद भी भुगतना तो उसको वही पड़ा जिस बात का डर था। खैर, इस वीडियो को बनाने का मेरा दो पर्पस था। पहला पर्पस ये था कि आपको इस घटना के बारे में बताऊं कि किस तरीके से घटना कैसे भी इन्वायरमेंट में अंजाम दी जा सकती है। मतलब चाहे वो व्यक्ति आपका पड़ोसी हो, बहुत करीबी दोस्त बना हुआ हो, क्योंकि करीबी दोस्त बनाना भी अलाउड नहीं है। कुरान में लिखा हुआ है कि काफिर से दोस्ती तब तक मत करो जब तक बहुत कंपलसरी ना हो या आपकी जान खतरे में ना हो। आप सिर्फ इसलिए दोस्ती करो कि आपको वहाँ से निकलना है उस सिचुएशन से। तो एक तरीके से दोस्ती भी अलाउड नहीं है। तो आप समझिए कि अगला सिर्फ अपनी किताब के डूज एंड डोंट्स पे चल रहा है। आप बेवकूफ़ हैं, आप बहुत बड़े बेवकूफ़ हैं कि अपने घर की, अपने देश की बहनों को, दोस्तों को, महिला मित्रों को नहीं बचा पा रहे हैं। आप बेवकूफ़ हैं कि आप ऐसे लोगों के अराउंड होते हुए लड़कियों को अकेला छोड़ के, घर छोड़ के चले जाता। कौशल बहुत बड़ा बेवकूफ़ है। खैर, उसकी बेवकूफ़ी नहीं कह सकता मैं, क्योंकि उसको नहीं पता था कि ये इस तरीके से एक्ट करेगा। लेकिन सिनेरियो देखते हुए 2021 में कुछ घटना हो रही है, सिनेरियो समझते हुए एटलीस्ट उसके साथ रहना था, पहली चीज़। दूसरी चीज़, आगे से आपको सीख लेने वाली बात है कि भविष्य में, मुझे नहीं पता ये घटना रुकेगी, क्या पता अभी कोई और लड़की शिकार हो रही हो, आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ है कि इस तरह की बातों को दूर तक फैलाएं, लोगों से बात करें, डिस्कस करें। कभी भी इन लोगों से मिलना हो पब्लिक में मिलें, ऐसा नहीं कि पब्लिक में लोग कुछ नहीं कर सकते, मिलें आप। और लड़कियों से मेरी स्पेशल रिक्वेस्ट है, थोड़ा बायसनेस दिखाइए और किसको क्या रिस्पॉन्स देना है, किससे कितने रिलेशन किस हद तक रखने हैं, ये चयन करना शुरू करिए। अभी तक अगर आपको इतने सारे एग्जाम्पल्स, इतनी सारी घटनाएं देख के भी समझ में नहीं आ रहा है, तो बिलीव मी, आप अपनी ही मृत्यु का कारण सिर्फ नहीं है, आप समाज में जितनी लड़कियां भविष्य में मरने वाली हैं उनके लिए भी आप एक एग्जाम्पल हैं कि आप नहीं होने दिया, भविष्य में और अगला कोई होने देगा। अगर आप एक व्यक्ति, एक लड़की अगर उभर के बाहर आ जाती है, जैसे निकिता ने कोशिश की, वो बहुत लड़ी लेकिन अगले ने गोली मार दी, उसी तरीके से अगर आप लड़ने की कोशिश करेंगे तो आप एग्जाम्पल बनेंगे कि आप जीता जाता एग्जाम्पल हैं कि कैसे love jihad से बाहर आया जाए, कैसे ध्यान रखा जाए कि कैसे लोगों के चंगुल में नहीं फंसना है, कैसे परखा जाए कि कौन मुसलमान है कौन नहीं है, कैसे परखा जाए कि कौन जिहादी है कौन नहीं है। मैं नहीं कहता सब बुरे होते हैं, लेकिन सबका सोर्स एक ही है बुरा बनने का, सबको इंस्ट्रक्शन एक ही जगह से मिलने हैं। मैं चाहता हूँ इस वीडियो को शेयर करिए, नए हैं तो सब्सक्राइब करिए और अपना पॉइंट ऑफ व्यू, अपना ओपिनियन, अपने एक्सपीरियंस कमेंट में बताइए कि आप क्या सोचते हैं इस बारे में और आप कितना योगदान देने वाले हैं इस चीज़ को दूर तक ले जाने में। अगर आप चाहते हैं कि ये न्यूज़ें आना बंद हो जाएं, ये घटनाएं होना बंद हो जाएं। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।